Hello दोस्तों, mudrex के अंदर futures trading का ये वाला जो ऑप्शन है वो अब सभी यूजर्स के लिए अवेलेबल हो गया है। यहाँ पर अब इसको प्रॉपरली इस्तेमाल वगैरह किया जा सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक्साइटिंग कुछ चीज़ें हुई हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि पहले नंबर में 340 से ज़्यादा आपको यहाँ पर पेयर्स देखने को मिलते हैं जिनमें आप futures trading कर सकते हैं। ये देखिए ऊपर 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 कितने सारे आपको यहाँ पर पेयर्स देखने को मिलते हैं, 340 से ज़्यादा, ठीक है। दूसरे नंबर में यहाँ पर आपको 100x तक की लेवरेज देखने को मिलती है किसी किसी कॉइन के ऊपर, ठीक है। तीसरे नंबर पे यहाँ पर जो मेकर और टेकर फीस है वो 0.1% है, ठीक है। दोनों तरीके की फीस, मेकर और टेकर, ठीक है। तो आपको मैं बता देता हूं कि futures के अंदर अगर आपको ट्रेडिंग करनी होती है तो आपको सबसे पहले नंबर में USDT चाहिए अपने futures trading वॉलेट में, ठीक है। तो सबसे पहला काम तो यही होता है। जैसे यहाँ पर मैं देख सकता हूँ कि मेरे जो mudrex है उसके अंदर मेरा जो मेन वॉलेट है उसके अंदर 118 डॉलर हैं, 118 USDT हैं। लेकिन हो सकता है अगर आपके में ना हो तो आपको यहाँ पर फंड्स पहले अपने डिपॉजिट करने होते हैं जो कि आपके जीरो फीस के ऊपर यहाँ पर ऐड हो जाएंगे USDT, ठीक है। अब USDT आपके पास यहाँ पर आ गए मेन वॉलेट में, तो आपको futures में जा करके फिर दोबारा अपने USDT add करने पड़ेंगे USDT wallet से futures वॉलेट में। जैसे मैं करके दिखाता हूँ, ट्रांसफ़र फंड, तो from USDT wallet to futures मतलब वॉलेट, ठीक है। तो जीरो है, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ दिखाने के लिए आपको फाइव डॉलर ट्रांसफ़र करता हूँ। ट्रांसफ़र now, transfer successful लिख के आ गया है, ठीक है। कुछ दो तीन सेकंड लगेंगे, ये देखिए आपको दिखने लगा फाइव डॉलर। मैं यहाँ पर क्लिक करके दिखा देता हूँ तो फाइव डॉलर मेरे यहाँ पर आ चुके हैं, ठीक है। और अगर आपको दोबारा futures से USDT में ट्रांसफ़र करने हैं, वही सेम प्रोसेस है। अब आपको इस वाले बटन को क्लिक कर देना है, फ्रॉम futures टू USDT, तो futures से आपके वापस USDT wallet में फंड्स आपके चले जाएंगे, ठीक है। तो अब फंड्स आपके यहाँ पर डिपॉजिट हो गए, तो अब futures trading आप कर सकते हैं। जैसे मैं बिटकॉइन का एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पर बिटकॉइन पर जाकर आपको पता ही है futures trading किस तरह काम करती है। अगर मान लेते हैं आपको प्रेडिक्शन आपकी ऐसी है कि बिटकॉइन को अब फ्यूचर में ऊपर जाएगा बिटकॉइन, आपकी ये प्रेडिक्शन है, तो आपको बाय लॉन्ग पे क्लिक करना होता है, ठीक है। और अगर आपके अकॉर्डिंग, आपकी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग, एनालिसिस के अकॉर्डिंग अब बिटकॉइन जाएगा नीचे इन फ्यूचर, तो आपको सेल शॉर्ट करना होता है, ठीक है। सेल शॉर्ट पे क्लिक करा, बिटकॉइन नीचे गया, आपको प्रॉफिट होता है। यही futures trading है, ठीक है। तो जैसे मैंने बाय लॉन्ग पे यहाँ पर क्लिक करा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है अप टू हंड्रेड एक्स तक की लेवरेज आपको बिटकॉइन में देखने को मिल रही है, ठीक है। आप यहाँ पर जाकर ये देखिए हंड्रेड एक्स तक की लेवरेज ले सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। उस हिसाब से रिस्क भी उतना ही हो जाता है, आपको ध्यान से देख के चलना उस चीज़ को, ठीक है। अब आप जैसे अमाउंट ले लेते हैं तो मिनिमम पोजीशनिंग साइज़ यहाँ पर सिक्सटी टू डॉलर तो आपको लेना ही पड़ता है। पोजीशनिंग साइज़, इसका ये मतलब नहीं है कि आपको सिक्सटी टू डॉलर यहाँ पर लगाने पड़ेंगे, वो हो जाता है हमारा मार्जिन।
ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर हंड्रेड एक्स की लेवरेज ले रखी है, तो मैं यहाँ पर जैसे मिनिमम तो मेरे को मिनिमम ऑर्डर वैल्यू 62.70 डॉलर लिख के आ रहा है, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ 63 डॉलर कर लेता हूँ, 63 डॉलर। ठीक है, अब मैं जैसे यहाँ पर प्रोसीड पे क्लिक करूँ तो हंड्रेड एक्स की मेरी पूरी लेवरेज लग रखी है, इसकी वजह से मेरे को मार्जिन सिर्फ 0.62 डॉलर का देना पड़ेगा, लिटरली बहुत ही कम मार्जिन देना पड़ेगा, जबकि पोजिशनिंग साइज जो है वो है 62 डॉलर, लेकिन क्योंकि हंड्रेड एक्स की लेवरेज लग गई तो आप देख ही सकते हैं 0.62 डॉलर मुझे देने पड़ेंगे। लेकिन जितना ज़्यादा आप लेवरेज लेते हैं, आपको पता होना चाहिए कि लिक्विडेशन प्राइस भी आपका उतना ही करीब आ जाता है ऑर्डर सेल होने के बेसिकली। ठीक है, मतलब आपको पता ही है कि लिक्विडेशन प्राइस एक प्राइस होता है, जैसे आपने सेल शॉर्ट का ऑर्डर लिया तो बिटकॉइन को नीचे जाना चाहिए, तो लिक्विडेशन प्राइस यहाँ पर होता है अपोजिट डायरेक्शन में हमेशा। अगर आपने बाय लॉन्ग लिया तो लिक्विडेशन प्राइस नीचे होगा। ठीक है, तो लिक्विडेशन प्राइस जैसा आपका यहाँ पे है, जितनी ज़्यादा आप लेवरेज लेते हैं वो लिक्विडेशन प्राइस और नीचे आ जाता है। अब जैसे आपने सेल शॉर्ट पे क्लिक कर रखा है, नीचे जाना चाहिए बिटकॉइन को, वो जाने लगा ऊपर। ठीक है, और थोड़ा सा स्पेस मिला और लिक्विडेशन प्राइस को क्रॉस करा और आपका पूरा ऑर्डर सेल हो जाता है, आपने जितना मार्जिन लिया उस पूरे का आपको लॉस हो जाता है। ठीक है, ये चीज़ होती है। लेकिन आप लेवरेज जितना कम लेते हैं उतना ही ये लिक्विडेशन प्राइस दूर होता है। तो जितना मतलब आपका जैसे बिटकॉइन ऊपर गया अभी गया अभी गया अभी, तो इतना टाइम उसके पास होता है अगर वो वापस नीचे आ जाए तो। ठीक है, तो इसीलिए लेवरेज जितना ज़्यादा रिस्क भी उतना ही ज़्यादा बढ़ जाता है और पोजिशनिंग साइज हम उतनी ही ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन मार्जिन कम हो जाता है। तो इन शॉर्ट लेवरेज ज़्यादा लेवरेज ज़्यादा ली तो आपका मार्जिन कम होता चला गया, पोजिशनिंग साइज भी बढ़ता चला गया और रिस्क भी बढ़ता चला गया। ठीक है, तो जैसे मैंने हंड्रेड एक्स यहाँ पर ले रखी है, मतलब दिखाने के लिए आपको हंड्रेड एक्स टाइप कर रखा है। अब अगर आप चाहें कि इस प्राइस पे जो कि चल रहा है sixty two thousand seven hundred eighty three dollar, मतलब प्राइस चल रहा है इस समय फ्यूचर्स में बिटकॉइन का, आपको इस पे नहीं चाहते कि आप आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो, तो आपको लिमिट वाले ऑप्शन पे चले जाना है। फिर आपको ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलता है कि बिटकॉइन का प्राइस जैसे अभी तो बासठ हज़ार डॉलर के आसपास जा रखा है, मैं क्या चाहता हूं जब इसका प्राइस 61,000 डॉलर पे पहुंच जाए, मतलब ये 2.9% से नीचे गिरे, तब मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो। जो भी मिनिमम जैसे मैं अमाउंट ले लेता हूँ 62.80 है, मैं 63 ही ले लेता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से मैं कर पाऊँगा। You will need one more dollar, क्योंकि अगर मैं 63 ले रहा हूँ तो मेरे को अगर मतलब मुझे और मेरे पास पाँच फ्यूचर्स ट्रेडिंग में मेरे पास पाँच USDT हैं, लेकिन मुझे एक 1.1 डॉलर ज़्यादा और चाहिए होगा, क्योंकि ये बड़ी पोजीशनिंग है, क्योंकि ये है भी बिटकॉइन, सबसे बड़ा बिटकॉइन, मतलब सबसे बड़ी cryptocurrency है। तो मैं यहाँ पर जैसे लेवरेज बढ़ा के आपको दिखा दूँ, ट्वेंटी एक्स कर दूँ, तो अब मुझे कुछ नहीं लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि लेवरेज ही वहाँ पर लग गई इतनी ज़्यादा कि मेरा मार्जिन ऑटोमेटिकली कम हो गया। प्रोसीड, तो मुझे मार्जिन सिर्फ तीन डॉलर देना पड़ रहा है, आपको देखने को मिल रहा है। तो यही होता है लेवरेज, जितनी ज़्यादा लेवरेज उतना आपको मार्जिन कम देना पड़ता है। तो लिमिट ऑर्डर ऑप्शन अब आपका 61,000 पे जब बिटकॉइन पहुंचेगा ना, तब ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो ये फायदा होता है लिमिट ऑर्डर ऑप्शन का। बाकी यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि ये रहा और टेक प्रॉफिट ये रहा, ठीक है। स्टॉप लॉस का मतलब अगर आपने कहीं पे भी जैसे ऑर्डर एग्जीक्यूट करा, बाय लॉन्ग लिया, तो आपका जो बिटकॉइन है वो ऊपर जाना चाहिए, वो जाने लग गया नीचे, तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में गया तो आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं कि एक पॉइंट तक जाए, उसके बाद मुझे लॉस और ज़्यादा भैया नहीं देखना, ऑर्डर मेरा एग्जीक्यूट हो जाए, थोड़े ही लॉस में मैं शांति से बैठ जाऊंगा। तो ये होता है स्टॉप लॉस, ठीक है। जैसे बिटकॉइन का प्राइस बासठ हज़ार आठ सौ कुछ चल रहा है और मैंने बाय लॉन्ग पे सेलेक्ट कर रखा है, तो इसका प्राइस नीचे जाने लगा, तो साठ हज़ार डॉलर मुझे यहाँ पर सेलेक्ट मैं कर सकता हूँ। बिटकॉइन का प्राइस जैसे ही इतना नीचे गिरा, उससे ज़्यादा मैं और लॉस नहीं से झेल सकता, मेरा ऑर्डर सेल हो जाए। ये होता है स्टॉप लॉस। फिर आता है टेक प्रॉफिट। टेक प्रॉफिट का भी सिमिलर फंक्शन होता है, लेकिन थोड़ा डिफरेंट डायरेक्शन में, कि आपने बाय लॉन्ग पे सेट कर रखा था और बिटकॉइन ऊपर ही जाने लगा और अचानक कोई स्पाइक आई कि ऊपर गया वो, अब चांसेस हैं कि वो नीचे भी वापस आ जाए, तो आपने यहाँ पर टेक प्रॉफिट सेट कर रखा था, तो जैसे ही बिटकॉइन ऊपर गया, स्पाइक को टच करा, आपका ऑर्डर सेल हो गया। फिर अगर वो नीचे आ गया तो आपको टेंशन ही नहीं, क्योंकि प्रॉफिट बुक होके आपका ऑर्डर तो सेल हो चुका ऑलरेडी। तो ये होता है टेक प्रॉफिट। ये दोनों काफ़ी काम के फीचर आपको यहाँ पर mudrex में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी कुछ futures trading mudrex के अंदर वर्किंग कर रही है। मैंने आपको पूरा का पूरा प्रोसेस दिखा दिया। जैसे बिटकॉइन में तो हंड्रेड एक्स था, जैसे मैं बीएनबी में जाके दिखाऊं आपको तो यहाँ पर फिफ्टी एक्स है। जैसे इथीरियम में मैं जाके दिखाऊं आपको, यहाँ पर भी हंड्रेड एक्स है। तो इथीरियम, बिटकॉइन, इन सब बड़ी बड़ी क्रिप्टोज में आपको हंड्रेड एक्स तक देखने को मिल रहा है जो लेवरेज है। बाकी क्रिप्टोज में आपको देखिए यहाँ पर सेवेंटी फाइव एक्स है, ठीक है। तो लेवरेज अपने हिसाब से, उस crypto के हिसाब से वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप जाकर चेक कर सकते हैं, बेसिकली यहाँ पर आप जाकर चेक कर सकते हैं कि अप टू कितना है वो, ठीक है। और अगर अभी तक आपने mudrex को डाउनलोड नहीं करा है तो एक काफ़ी अच्छा ऑफर आपके लिए और है, जो कि है कि आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ के USDT भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकते हैं। वो कैसे कि अगर आपने mudrex जैसे डाउनलोड नहीं किया अभी तक और आप करेंगे अगर डिस्क्रिप्शन की लिंक से, और अपने नए फ्रेश mudrex अकाउंट में आप पाँच हज़ार रुपये से ऊपर का फंड डिपॉजिट करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये के USDT भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑफर है। और futures trading मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया। कोई आपका सवाल है तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है और आप चाहें तो mudrex को भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर ही आइकन है, यहाँ पर जाकर नीचे आकर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट का, ठीक है। कोई भी आपका सवाल जवाब हो, टिकट आप रेज कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। ये ऊपर टिकट का ऑप्शन है, कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन है, आप यहाँ पर अपने सवाल जवाब पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही था इस वीडियो के अंदर। अगर इस वीडियो से आपको वैल्यू मिली तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अपना ध्यान रखिए। मैं मिलता हूँ आपसे इस वीडियो के अंदर।